स्क्राइब करिए Mr. Techy को और बेल आइकन को दबाईए मेरी वीडियो को देखने के लिए सबसे पहले नमस्कार दोस्तो मैं हूं Mr. Techy और एक और टेक पीडियो अपने चैनल पर लेकर आए ऑर उसके इलावा कर मैं これ 4 karşि तो वह मिलेगा आपको 4 Mick 99 रुपे में और उसके लावा बात करते हैं दोस्तो प्रुश्टो स्पेसिफिकेशन की तो सबसे पहले भारत 3 की स्पेसिफिकेशन के बारे मिए यहां पर बात करते हैं यहां पर आपको साधे चार इंच का एक डिस्प्ले देखने को मिलता है 480 बाई 854 पिक्सल जो है इसकी पिक्सल डेंसिटी है और जो सिस्टम उन्चिप लगा हुआ है वो है मीडिया टेक का सिक 737 एक जीबी की रैम आपको यहां पर मिल जाती है आट जीबी की इंटरनल स्टोरेज यहां पर आपको मिलती है कैमरा के बार में बात करें दोस्तों रेर में और फ्रेंट में दोनों में आपको 5 मेगा पिक्सल का कैमरा दिया गया है और उसके अलावा दोस्तों वाई फाई ब्लुटूथ OTG यह सारे सपोर्ट आपको मिल जाते है और पच्चिस सो मिली अम्पियर की बैटरी आपको इस फोन में मिल जाएगी अब बात करते हैं भारत 4 की यहां पर आपको मिलता है पांच इंच का एक HD डिस्प्ले यानि जो रेजोलूशन है वो 720p resolution दी गई है और system on chip के बारे में बात करें तो यहां पर अगें सेम प्रोसेसर है Mediatek का 6737, 1GB RAM और यहां पर 16GB की internal memory मिल जाती है दोनों फोन्स में ही 32GB तक का आप कार्ड लगा सकते हैं, डुवल सिम फोन्स हैं दोनों ही 4G वोल्टी को सपोर्ट करते हैं और भारत फोर में भी अगर मैं कैमरास में बात करूं तो रेर में आपको 5MP और फ्रेंट में भी 5MP कैमरा मिल जाएगा और यहां पर अगें सेम बैटरी 2500 mAh की आपको देखने को मिल जाएगी अफोर्ड बोल्टी फोन से हैं को डाउट प्राइस रेंज भी काफी ठीक ठीक ही है जादा महंगा भी नहीं है जादा सस्ता भी नहीं है बट यहां पर देखने वाली बात है कि कितने लोग इस फोन को लेना प्रेफर करेंगे तो फिलाल दोस्तों यह थी complete features, specifications और प्राइस भारत 3 और भारत 4 की बताएगा दोस्तों कैसी लगी वीडियो कर अच्छे लगी तो प्लीस like बटन को click करिये share करिए इस वीडियो को अपने friends के साथ और ऐसी और वीडियो को देखने के लिए subscribe करिये मेरे channel को फिलाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही धन्यवाग